Hello friends, welcome and welcome back to Ranikitchenzone. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हर बार की तरह बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ अमेजिंग से kitchen के tips and hacks. I hope आपको बहुत पसंद आएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की सबसे पहली टिप। तो देखिए इस तरीके से मैंने धनिया रखा था और ये आ, कई बार ऐसा होता है ना कि जब हम ख़रीद करके ले आते हैं, थोड़ी सी हमारी लापरवाही की वजह से जो हरी धनिया होती है वो भी बिल्कुल मुरझा जाती है। तो जब कभी भी आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है। यहाँ पे मैं सोल्यूशन बता रही हूँ, बहुत ही अमेजिंग है और हंड्रेड टेन परसेंट वर्क भी करता है। देखिए सबसे पहले इसको ना एक बोल में डाल दीजिएगा और वहाँ पे डाल देना है आपको एक गिलास के आसपास पानी। पानी इतना डालिएगा कि ये जो धनिया है ना अच्छी तरीके से डिप हो जाए। अब इसमें डाल देना है बर्फ़ के क्यूब्स, जो भी आपके पास हो, जिस तरीके का भी आपने बर्फ़ जमा रखा हो आप उसको डाल दीजिएगा। अगर आपके पास बर्फ़ नहीं है तो आप बिल्कुल चिल्ड पानी भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमने इतने सारे इसमें बर्फ़ के जो गोले थे वो डाल दिए हैं और अब मैं इसको छोड़ूंगी लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक। और पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि ये जो मुरझाई हुई धनिया है ना, ये कितनी ज़्यादा फ्रेश हो गई है। तो यहाँ देखिए ये पंद्रह से बीस मिनट के बाद की क्लिप है, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए पानी का कलर तो चेंज हुआ ही है, साथ के साथ धनिया की जो शक्ल है ना वो भी बिल्कुल चेंज हो गई है। अभी आपने देखा ये बिल्कुल मुरझाई हुई थी और अभी देखिए कितनी ज़्यादा फ्रेश हो गई है। अब आप चाहे इसको सब्जी में डालो या तो इसकी चटनी बना करके खाओ। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमने दो बॉटल ले लिए हैं। ये बॉटल बिल्कुल छोटे वाले बॉटल हैं। अच्छा, आप यहाँ पे मीडियम साइज़ के जो बॉटल होते हैं उसका भी इस्तेमाल करते हैं। साइज़ बस इसका सिमिलर होना चाहिए। तो देखिए इसको करना क्या है कि जो टॉप वाला पार्ट है ना इसका नेक वाला, वहाँ से इसे कट कर लेना है। आप सीज़र से भी कट कर सकते हैं या फिर आप नाइफ़ को थोड़ा सा गर्म कर लीजिएगा और उससे काटेंगे तो ये बहुत ईजिली कट जाता है, या फिर इस तरीके के जो कटर होते हैं ना उससे भी कट जाता है। अब देखिए हमें क्या करना है कि यहाँ पे ना हमने ब्लैक कलर की सेलो टेप ली है। अगर आपके पास कलरफुल वाले सेलो टेप है ना तो आप उसका भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है कि जो इसका टॉप वाला पार्ट है ना वहाँ पे हमें चिपका लेना है, जिससे होगा ये कि ये सिक्योर तो हो ही जाएगा, साथ के साथ ये देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा। तो देखिए हमने टॉप और बॉटम दोनों में इस तरीके से चिपका लिया है।
अब इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद देखिए अभी भी ये थोड़ा सा अधूरा रह रहा था, मतलब मुझे लगा कि थोड़ा सा डेकोरेट इसको और करना चाहिए। तो जो टेप है ना उसी से मैंने बो बनाया और बो बनाने के बाद जो उसका नीचे वाला पार्ट होता है ना वहाँ पे हमने छोटे-छोटे कट लगाए, जिससे ये आ, अच्छा लगने लगा, थोड़ा सा प्रोफेशनल सा लगने लगा। और अब देखिए इसको ना यहाँ पे बिल्कुल मिड में इसके चिपका लेना है। तो देखिए इससे ये काफ़ी खूबसूरत लगेगा और ये बन कर के तैयार है। बहुत छोटा सा एक ऑर्गेनाइज़र जिसको आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इसमें स्पून भी रख सकते हैं, फॉर्क भी रख सकते हैं, या फिर अपने बच्चों की जो स्टेशनरी होती है, पेन पेंसिल या तो इस तरीके के जो स्केच पेन होते हैं, आप इसका भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसी लगी टिप ज़रूर बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। यहाँ देखिए मैं ना आपको बॉटल से रिलेटेड टिप बताऊंगी। जैसे कई बार ऐसा होता है कि हमें ये बॉटल हैंग करके ले आना होता है मार्केट से या फिर कहीं से भी। तो आपने देखा होगा कि जब इस पन्नी के अंदर इसको डालते हैं ना, तो जब इसको हैंग करते हैं तो एक बॉटल नीचे गिर जाती है, एक खड़ी रहती है या फिर एक दूसरे में टकराती रहती हैं। तो यहाँ देखिए एक छोटी सी टिप आपके साथ शेयर करूँगी कि आप ना पॉलीथीन में ही लेकर के इस तरीके की बॉटल को आइए, लेकिन थोड़ा सा रखने का जो स्टाइल होगा ना वो अलग होगा। देखिए इस तरीके से हमने एक बॉटल रखी और फिर ना इस पॉलीथीन को थोड़ा सा ना एक बार ट्विस्ट कर देना है इस तरीके से। ट्विस्ट करने के बाद ये जो दूसरी वाली बॉटल है ना उसको इस तरीके से रखना है और बस आपको ना जो हैंडल होता है वहाँ से आपको पकड़ना है। तो इस तरीके से रखने का फ़ायदा ये होगा कि ये जो बॉटल है दोनों एक साथ रहते हुए भी एक दूसरे से सेपरेट रहेंगी, बिल्कुल भी ये नीचे लुढ़केंगी नहीं और टकराएंगी नहीं। फिर आप बिंदास कहीं से भी अचार, चटनी या फिर कुछ भी आप हैंग करके इस तरीके से ले आ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने दवाई ले ली है, मतलब मेडिसिन ले ली है। तो यहाँ पे मेडिसिन नहीं चाहिए हमें, यहाँ पे चाहिए इस तरीके के जो रैपर होते हैं ना, जो दवाई हम कंज्यूम कर लेते हैं और ये जो थोड़े बहुत इसके ऊपर लगे रहते हैं, ये जो एल्यूमिनियम के फॉइल होते हैं वो, तो इसे हमें निकालना है और इसका ही यूज़ करके मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत ही अमेजिंग यूज़ है, शायद ही आपको पता होगा। अगर किसी को भी पता हो तो आप ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने एक बोल में इसे डाल दिया है और डालने के बाद इसमें डाल देना है आधा चम्मच के आसपास नमक। नमक के साथ ही आपको इसमें डालना है गर्म पानी और गर्म पानी डालने के बाद आप इसे ना थोड़ा सा मतलब हिला दीजिएगा, इसको मिक्स कर लीजिएगा ताकि जो इसके अंदर सॉल्ट है ना वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। अब देखिए ये सोल्यूशन जो बनाया है हमने, ये कहाँ पे किस तरीके से यूज़ होगा। तो देखिए गर्मी के दिन में ना, जैसे कि चांदी जो लोग पहनते हैं सिल्वर, वो बहुत ही जल्दी काली पड़ जाती है। तो जो भी आपके पास सिल्वर की ज्वेलरी है ना, आपको इसके अंदर डाल देना है और पंद्रह मिनट तक आप इसको छोड़ दीजिएगा ऐसे ही, एज it is, जैसे अपने पानी में डाला बस। अब पंद्रह मिनट बाद मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए ये कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है और हमने इसको बिल्कुल भी नहीं रगड़ा है। अगर आपको विश्वास नहीं, आप एक बार करके ज़रूर देखिएगा और उसके बाद आप हमें ज़रूर अपने फीडबैक शेयर करिएगा। देखिए ये कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है। अभी मैं इसको एक बार वॉश कर लूँगी ना तो ये और भी ज़्यादा चमक जाएगा। और इस बोल के अंदर देखिए ये काले काले से जो भी इसके अंदर डस्ट थी, मिट्टी थी या फिर जो भी था ना, वो एकदम से बाहर निकल गया है। आई होप आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए अब ये जो बचा वाला पार्ट है ना, हम इसको भी नहीं फेंकेंगे। इसका भी मैं छोटा सा आपको एक यूज़ बताऊंगी जो बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा। तो देखिए इस तरीके से सबसे पहले तो आपको ब्लैक कलर का ना एक कार्डबोर्ड ले लेना है और उसको इस तरीके से छोटे-छोटे ना राउंड शेप में कट कर लेने हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे बिल्कुल राउंड शेप कट कर लिए हैं। तो चूँकि हमारे पास चार ही था ये जो मेडिसिन का पत्ता है ना, उसमें जो होल्स थे वो चार थे, तो हमने चार गोल गोल राउंड कट कर लिए हैं। अब इसके अंदर मैंने इसे डाल दिया है। डालने के बाद आपको क्या करना है कि किसी भी फेविक्विक या फिर फेविकोल वगैरह से, जो भी आपके पास ग्लू गन वगैरह हो, उससे ना इस तरीके से इसके कॉर्नर कॉर्नर पे ना ग्लू लगाना है। लगाने के बाद यहाँ पे आपको चिपका देना है बिल्कुल वाइट पेपर। और अब देखिए इसको इस तरीके से कट कर लेना है। तो देखिए ये बहुत ही छोटू छोटू से प्यारे प्यारे से ना ये आईज़ बन करके रेडी हो गए हैं। आप किसी भी एनिमल को बना करके और उस पर इस तरीके से आप चिपका सकते हैं। देखिए मैं आपको चिपका के भी दिखाऊंगी। तो देखिए मेरे पास इस इतने मतलब फोर आईज़ बन करके बिल्कुल रेडी है। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक छोटा सा लाइन बनाया है और इसके जो आईज़ है ना वो मैं इस तरीके से चिपका के दिखाती हूँ आपको। बच्चे काफ़ी खुश हो जाते हैं क्योंकि मैं कोशिश यही करती हूँ ना कि चूँकि देखिए अब बच्चों की छुट्टियाँ पड़ने वाली हैं और इस तरीके के जो छोटे-छोटे tips and tricks होते हैं, क्राफ्ट होते हैं, बच्चों को काफ़ी पसंद आते हैं और काफ़ी एक्टिव भी रहते हैं वो। अब देखिए हमने चिपका दिया। अब इसको ना थोड़ा बहुत इधर उधर बैंड करेंगे ना इस पेज को, तो इसकी आंखें इधर उधर मतलब दोनों साइड में मूव करेंगी, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। देखिए तो बस अपने बच्चों को इन छुट्टियों में इस तरीके के नए नए क्राफ्ट और एक्टिविटीज़ कराइए, बच्चे भी खुश और आप भी खुश। फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी ये भी ज़रूर मेंशन करिएगा। और ये चीज़ मैं रोज़ पूछती हूँ जिससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। मैं नई नई वीडियोस आपके सामने लेकर के आती हूँ और आप कहाँ से हमारे वीडियो को वॉच कर रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई और बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिए। Bye bye and take care.